यदि पि मेरी बात तुम्हारी समझ में नहीं आएगी, फिर भी हम समझाने की चेस्टा करते हैं, यदि जाग जाओ तो समझ जाओगे, अपनी तरफ से प्लार्थना करते हैं, जिनके कानों में सब्द पहुँच रहे हों, ये हैपी निउ एर आदी जो भी हैं, बहुत बार त पतना मुसार मना लो, तो ये मान लो कि आपके उपर अशीम कृपा हो जाएगी, हे बंधू, यदि पि मेरी बात तुम्हारी समझ में नहीं आएगी, क्यों? क्योंकि दुश्नेहा पासईर महा, तुम बहुत धुरंत कठिन मोह फासी से बंद चुके हो, अग्यान से युक्त हो, इसलिए पहले करें, मेरी बात तुम्हारी समझ में नहीं आएगी, फिर भी हम समझाने की चेस्टा करते हैं, यदि जाग जाओ तो समझ जाओगे, हे बंधू, तुम जिससे जिससे अपनापन के हो, ये केवल घड़े हैं, इन घड़ों में केवल एक ही कृष्ण जैसे करोड घड़े रख देने पर करोड प्रतिविम्ब सूरी का पड़े, तो सूरी करोड नहीं हो जाते हैं, वो एक ही सूरी है, जैसे करोणों घड़ों के नश्ट कर देने पर करोणों सूरी प्रतिविम्ब नश्ट जैसे जान पड़ते हैं, तो क्या सूरी पर कोई फर को पड़ा क्या नहीं ऐसे ही वो सच्चिदानंद ग्याम सुरुप परमात्मा इन सब घड़ों में बिराद मान है उसको न जानकर उसको न मानकर हम इन सरीरों से प्यार कर बैठे हे बंधु बंधु जनहा जिसको तुमने प्रीमाना है जिन सरीरों को तुमने अपना माना है य यहीं इस्थूल शूक्षम कारण यतते सदईव दुस्नेय पासईर महां एक ही लड़का है बहुत रुपया कमारा है पधार गया पूरा परिवार उजड़ देया यह काल का कलेवा संपुर्ण संसार है यह भाई यद्यपी मेरी बात तुम्हारी समन में नहीं आएगी पहले क सब प्रशन्नता चाहते हैं आनंद चाहते हैं शुक चाहते हैं पर नासवान दुखाले में बड़े आश्चर की बात है यह बंद हो तुम मेरी बात नहीं समझपाओगे स्रीपात कह रहे हैं बड़े आनंदित बड़े शुखी बड़े हर्शित होते हैं जब अनकूलता हमा वारे को घेरती है अनकूल पुत्र अनकूल धन संपत्य अनकूल पद सब विवार अनकूल भूल गए मैं कौन हूं किस ले आया हूं मेरा परम करतब क्या है भूल गए अनकूलता में अब जब प्रतिकूलता आई तो डूब गए प्रतिकूलता में निकलने का चांस नहीं इसल माया कापी विमोहिनी, बहुत विचित्रियम विमोहिनी माया है, कभी तो इस्त्रियाह का लाला पह, इस्त्री शोरूप में ऐसी चेश्टाएं मधुर भाषा, सुधा में बाचो कामिनाम रशवर धनम, बानी अम्रत्मई हिर्दय में काम बेदना का प्रादर भाव, ऐसी शिशु कलाला पह, कभी छोटे बच्चे के रूप में लड़ खड़ा के चलना, और तोतली बानी में बोलना, मानों प्राणों का परण कर रहा है, दुश्नेह पासईर महा, ये उस्त्रिभन विमोहिनी माया का पास, तुमारे हरदय को जकर रहा है, तोतली बानी में बोलके पिता, पापा, गोद में चड़ा, पूरा हरदय आशक्त हो गया, उमधुर मुश्कान, सुधामयम बाचो, अम्रत्मई वानी, कटाक्ष भरी चितवन से, विनोध भरी वारता, पूरा हरदय भस गया, घोरा अनर्थ, घोरा नर्थ हो गया, क्यों, यहां आये थे जीवन मु करूँगा, कहीं भी मनता सकती नहीं करूँगा, एक मात्राप का भजन करके जीवन मुक्त हो जाओंगा, तो फिर क्या, ग्रेष्थी में ना रहें, नहीं हराम से रहें, तो पतनीशे प्यार ने करें, नहीं बहुत प्यार कीजिए, लेकिन शुआर्थ की गंध रहिथो कर उसे परमात्म सुरूप जानकर पुत्रशे प्यार ना करें बहुत करो गुपाल जी की भाव ना करो सुएम स्री कृष्ण कैसे आंगन में खेल लें कैसे तोतली बानी में बूल लें भगवत भाव युक्त करो नहीं तु कहरें दुस्तने है पासईर महा घोरा नर्थ तुम समझ नहीं पाए ऐसी फासी में बन गए घोरा नर्थ हो जाएगा एक बार भी राम कृष्ण हरी बोलने का उसर एमाया नहीं देती भाग गिशाले हो जो आगको सत्संग सुनने का उसर मिला नाम जपने की रुची बनी और अधर्मा अचरन त्यागने की चेश्टा हुई बड़ी कृपा हुई है समाल लोपने आपको निदाम मर्थ महत्वं विध्य पार्थम परम ये अनर्थ का निदान करने का अभी समय है दूराद पाष्य श्वजनान सुख मर्थ कोटिम अभी समय है निकल सकते हो उनमें भगवत भावना करके केवल भगवत भावना करके छोड के भागने से कुछ नहीं होगा ये दुस्ने पासाईर महा भोरा अनर्थ छोटी मुटी फासी नहीं है बिना फासी के ऐसे फासी है भागते हुई इस संसार में घूमते रहो चाहे जो वेश बदल लो इस फासी को जब तक नहीं काट पाओगे ये दुरासा ये दुस्ने है ये बहुत बड़ी फासी है विशे चुगा जिन चुगय मन चुगत का चुक सुक हो है फिर फासी ऐसी पर है फासी नहीं दिखाए देती लगी बहुत जोर की है परिवार का राख परिवार की महमता इतनी जोर की है कि हमें लगता है यही सत्य है और यह हम साधारन पुरुशों की बात नहीं कर रहे है जो भागवत गीता शास्त्रों का अच्छा ग्यान रखते है रोज पाठ करते है उत्तम कुलके हैं बड़ा अच्छा सुभाव तो कहते हैं परिवार की चिंता अरे यहां इतनी चिंताए है हम कहां से माला लेके बैठे है माई पास समय थोड़ी है भाईया जब काल आवे न तो यही उत्तर दे देना यहम आवे तो यही उत्तर दे देना लोग समझते हैं सारी रिक्ष्रम के बली तो करते हो मानसिक स्रम में आके देखो हम मन को गसीट कर विश्ट के प्रपंच से विश्वाती भगवार में लगा के देखाओ पांच मिनट, उस खराब हो जाएगा, बाबा जी का वो कारी थोड़ी है, संपोर्ण राक का त्याप करके, संपोर्ण भोगों की वातनाओं को सहते हुए, सच्चिदानंद में ब्रत्ती लगाना, दिन भर मेहनत करते हुए, कारी किये, भोग संगर किये, उन भोगों को भोग और रात्री में भोग विलासिता से युथ हो करके, मुर्दे की तरह सो गए, अपने को बहुत बड़ा काम करने वाला समझते हो, अरे जिस काम के लिए आए, उस काम को पांच मिनट भी नहीं किया, किस बात का तुम्हारा कारी है, जब यहां से जाओगे तो एक मात्र, तु पीवनी हुई अराद जो भी हैं, जिनकी जीवन में आते हैं, मदीरा पीना, मांस खाना, बेविचार करना, विलासिता करना, ये कभी भूल कर गल्ती मत करना, अगर हमारे शब्द पहुंच रहें, तो हाद जोड़ कर आप से प्रारसना करते हैं, कोई भी उत्सो मनाने के ल पीर को उढ़ा दो, हो गया तुमारा न्यू एयर, हो गया तुमारा बर्थडे, हो गया तुमारा उत्सो, ये राक्षसी उत्सो, चलो आज चलते हैं, हमुग जगे और वहाँ ये खान पान करते हैं, ये तुमारी दुर्गती कर देगी, एक वर्स तो गया ही भोगों में, अगले वर्ष के लिए नियू डाल दी, राक्षती, पुरा जीवन बरबात करने की, हमारी बात समझ लेना, हम तुमारे मित्र हैं, दुस्मन नहीं, ये जो नियू येर हैपी, सराब पीते हैं, मांस खाते हैं, बेविचार करते हैं, इनका नियू येर अगला साल कैसा जाएगा, घोर पापाचारी, तुमारी दुर्गती होगी, ऐसे मिट जाओ के नामों निसान नहीं रहेगा, ये साप नहीं है, वरदान है, समझ जाओ, अगर तुम्हें कोई भी उत्षो करना है, तो भगवन नाम किर्टन करो, रात भर जग करके साब नाचो गाओ, प्रभू का यस गाओ, और दस पाच को इकठा कर लो, जीवन सार्थक हो जाएगा, पुरा साल मंगल में जाएगा, सुबह हो, गवों को चारा दो, बक्षियों को दाना दो, अगर चार लोग मिलकर के, चार स्वेटर खरीद लो, ऐसे जो फुटपाथ में बेठे काप रहें, उनको पहना दो, चार लोग मिलकर के, अच्छा भोजन मनाओ, चार लोगों को जाके पवादो, सर्दी का समय हो गया है, एपी निव येर, ये राक्षसी निव येर मत मना न, अगर कान में आवाद पड़ रहे होने, तो जीवन तो बरबाद किया ही, आगे के लिए बीज बो रहे हो, अपने सर्वनास का, घोरा अनर्थ, निदानमर्थ मह, तो आम विद्य पार्थम परम, अभी समय है, अभी सुधार कर लो, कितनी देर की मस्ती, ये कोई मस्ती है, बेकूफी को मस्ती समस्ते हो, सराप पीकर गलियों में लड़ खडाते हुए, एक दूसरे से जगडा करते हुए, पैसान नष्ट किया, स्वास्त नष्ट किया, बुद्धि ब्रष्ट कि, ये तुम्हारा बड़े हो तुम, ये तुम बड़े हो, बड़ा वो है जो अपनी इंद्रियों को सासं में करके, प्राप्त सुक सामागरी को दूसरों की सेवा में लगाता है, बड़ा वो नहीं है जो अपने अर्थ के प्रभाव से, बेविचार में उतर जाए, जुआ खिलने में उतर जाए, कुमल कुमल पश्णों की हिंसा करके, रांध के खाने में उतर जाए, मन मानी आच्रण में उतर जाए, वो राक्षस है, वो बड़ा नहीं है, बड़ा हो है, वो बड़े जन कहे जाते हैं, जो दूसरों को शुख देने के लिए स्वयम दुख भोगते हैं और दूसरों को परमानंद प्रदान करते हैं सातरति सातरति सा लोकाम तारियती उनको बड़ा कहते हैं श्वार्था भ्रंश करम हे भाई पहले कह दिया है हमारी बात नहीं समझोगे ये स्वार्थ का नसाज़ तुमारे चड़ गया है कि ऐसे सुखी हुआ जाता है मन मानी आचरन करके ये तुमारा नास कर देगा मान लो अभी न मानो बहुत विचित्र विचित्र काल की गतिया है काल किसी को नहीं बख्षता मन मानी आचरन करोगे ऐसी सुब जगए में मारेगा आपको जहां तुम्हारा सुख सर्वस बिद्धवंस हो जाएगा इसलिए मान लीजिए प्रार्थना मान लीजिए ये मन और बुद्धी तुम्हारे दुस्मन है ये समय तुम्हारे मित्र नहीं है ये अज्यान अंधकार में भटकाने के लिए ही तुम्हें किवल संकल्प इविकल्प कराएंगे पेरना करेंगे भाग साली हो जो सत्संग सुनने को मिल रहा है सब को अपने जीवन के वो सत मार्ग में चलाने के लिए मानो देह दिया गया है शावधान हो जाओ अभी अनर्थ की निव्रती का समय है गुश्वामी सी तुलसिदा जी कह रहे है काहे को फिरत मूढ मन धायो तजिहरी चरन सरोज सुधारस रविकर जल ले लायो काहे को फिरत मूढ मन धायो ए भाई मन के कथना अनुशार मत चलो तुम मन के स्वयम जज बनो निर्णे करो क्या जब मन संकल्प करे तो पहले जाचो ये ठीक सतमार्ग युक्त संकल्प है या असतमार्ग युक्त है परिचे यदि हरी श्मरन चल रहा है हरी के चरनों का अस्त्रे है तो आप जान पाओगे मन की चाल को कि ये गलत निर्णे कर रहा है या सही यदि हरी बिमुखो तो ये त्रिकुनात्मी का माया तुम्हे समझने का उशर ही नहीं देगी और ऐसे भोगों में फसाएगी जहां किंचिन मात्र शुक नहीं है कैसे रविकर जल ले लायो कई वर्वताया है इसे मरभुमी में निर्मल जल का आभास कराता है जे ही भुवन भास करुदै होते हैं तो गंगा जी की जो रेती है उसमें खूब देखा है सैकुन बार देखा है दूर दिखा ही देता बहुत निर्मल जल तो जब म्रिग प्यासा हुआ जल धारा की तरफ पीठ करके और भागता है उस निर्मल जल को देखकर तो वहां रेत के सिवा कुछ नहीं होता ऐसे ही आयमन हरी की प्रेमरस धारा को तजी हरी चरन सरोज सुधारस अमरित धारा को छोड़ कर ये जो जगत के अधर्मयुक्त भोग है ये मृग कृष्णा है कभी नहीं प्यास बुझने वाली भोग लो मनमानी कर लो बहुत बार तुमने निव येर मनाया होगा इस बार हमारी कथनामसार मना लो तो ये मान लो कि आपके उपर अशीम कृपा हो जाएगी रात भर जगो हम कह रहे हैं रात भर जगो बारा वजे तक नहीं पूरी रात जगो पर हरे शर्णम हरे शर्णम राधा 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 कृष्ण कृष्ण राम हरी जो नाम प्री हो सम मिल कर नाम कीर्टन करो फिर तुम देखना एक बात और बताय देते हैं जब कोई धर्म पर कदम रखता है चलने के लिए तो उसके पाप उस पर हावी हो जाते हैं उसको चलने के लिए बाधा पहुचाते हैं जिससे वो आगे ना चल पाए वर्तमान को सह जाना तुम्हारा भविश्य इतना मंगल में होगा कि कोई बाधा तुमें इस पर शी नहीं कर सकती वर्तमान में प्रारंभ में ही सुरू हो सकता है तुम्हारा पाप कर्म तुम्हें आगे बढ़ने से रोक शकता है पर ये गर हमारी पहले से सावधानी की बात मान ली कि चाहे जैसी परिष्थिती आ जाए आप ये न सूचे कि जब में पीता था खाता था मनमानी आचरण करता था हर सो विदा चरण चूमती थी आज जब त्याग दिया धर्म से चला तो बाधा पे बाधा पड़ रही वो नहीं वो बाधाये नस्ठ हो रही आगे तुम्हारा मार्ग परम शत्चिदानंद प्रकास में सुक में है भविष्य तुम्हारा बड़ा मंगल होगा और ये जन्म का परम लाग तुम ले पाओगे वर्तमान के भोगों में फस कर अपना नाश मत करो हरवान मंग कहता है कि ये खालूं तो ठीक हो जाएगा मन ठीक हो जाएगा ये भोग लूं मन ठीक हो जाएगा ये पीलू ये देखलू ये करलूं कब तक धिकार है ऐसे मन और धिकार है ऐसे अपने को कि हर बार इसकी बात मान लेता हूं कि सायद अपकी बार सुख मिल जाए लेकिन फिर हात में वही तरशना वही भोगवासना वही दुरवासना कभी तो पलट कर इसको जवाब देने की हिम्मत रखो कि अरे दुष्ट बहुत थसाया आप तक अब शदगुर्दिव मिल गए अब सास्त्रों के वचन मिल गए अब मैं तेरी चाल समझ भी आप तु नहीं फसा पाएगा लेकिन दो घंटा पहले कसम खाईे और दो घंटा में तुम्हें फिसला न दे तो बता देना दो घंटा में भूल जाओगे कि हमने कसम खाई फिर वही हरकत फिर वही चेष्टा फिर वही संकल्प क्यों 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 कि नाम जब नहीं श्री हरिवन्स नाम बल्लहो अपने मन भाई सब कहों रहों सरन हरिवन्स के अगर नाम जब चल ला ए तो जहां चाओ वहीं जो पेरवाली ब्रिक और राथवाली ब्रिक दरे में गाड़ी को खड़ी कर दो एक कदम नहीं जाएगी ऐसे ही जिस समय नाम जब चला है और भगवान के चरणों का आस्त्र है तो जहां चाहो वह ही मन को रोक दो ऐसा नहीं है कि मन इतना बलवान है भगवद आस्त्रित के आचरणों में कुमार्ग गामी प्रवत्तियां पैदा कर दे भूल न दे कुमारक पाऊं उसर बरसे इत्रण नहीं जामा संत हरदे जिम्य उपज नकामा जैसे उसर में कितनी भी बर्षा हो गास नहीं जगेगी ऐसे कितने भोगों का शानिद्ध हो भगवचित में कभी काम जागरत नहीं हो सकता वासना जागरत नहीं हो सकती भगवत चित आप ही हैं कोई और नहीं है आप भगवान के अन्ष हैं नाम जप नहीं है तो रोज कसम खाओगे रोज तूटेगी खुब अनवोखी बाते कह रहा हूं खुब देखे हुए सुने हुए समझे हुए ये बाते हैं यदि नाम जप नहीं है तो दुपार के कसम खाओगे साम के वही क्रिया करोगे जिसकी कसम खाई है वही बेशंग वही आदत वही चेश्टा भगवन नाम जप भगवद आश्ट्रे आगे बहुत विचार पुर्वक गुश्वामी जी अपने को विचार करने के लिए सब्द बोल लहें त्रियग देव नर अशुर अपर जग जोनि सकल भ्रमी आयो ग्रह बनिता सुत बंदु भय बहु मात पिता जिन जायो काहे को फिरत मूढ मन धायो कभी सुमर बना कभी कुत्ता बना कभी पसु बना कभी पक्षी बना कभी देवता बना कभी मनुष्य बना कभी राक्षस बना न जाने किस-किस योनि में मैं जन्मा हार योनि में मुझे सब सुख ही है मिले जिन सुखों को तुम मानो दे धारन करके भोग रहे हो छूटी-छूटे पसु-पक्षी भी मैथुन करते हैं उनके भी अंडे और बच्चे होते हैं जितना आपको प्यार है उतना उसको भी प्यार है जितना आप बड़ियां मोटे गद्दे पे सैन करने में आनन लेते हैं सुवर उतने कीचण में आनन्द लेता है जो आप मीनू बना के होटल में खाते हैं सुमर विष्ठा में उतन ही आनंद लेता है ध्याम दखना जितना आप विशय भोगों में सुख लेते हर जीव वैसे ही जैसे आप नींद का सुख वैसे हर जीव अंतर क्या रह गया भाई अगर सच्चिद आनंद प्रभू का नाम जप नहीं हुआ प्रभू का आश्ट्रे नहीं हुआ सुद्ध ज्यान प्रगट नहीं हुआ तो तुम्में सुवर कुत्ता पसु पक्षियों में अंतर क्या रहा बड़े महापुरुष कह रहे तिंते खर सूकर स्वान भले जड़ता बस जेन कहाएं कच्छुए कौन सा इसा दे है जो आद तक हमें मिला नहो फिर खुनलो राजुसु यह कि हो रहा है एक चीटा छोटा सा अन्न कण लिए टांग टूटी लड़ खड़ा के चल दा है अरजुन जी ने कहा भगवान कभी इस पर धया करो देखो इसके आलत गोले 14 बार इंद्र बन चुका है अपने को लगता है टूटी टांग टी चीटा कितना कश्ट पारहा है सरस्ठीम 14 बार इंद्र बन चुका है तो आपने क्या क्या बन गए होंगे गुश्वामी जी करें पसू पक्षी सुमर कुत्ता एत्रिजग योनियों में देवता बने, मनुष्य बने, राक्षस मने, क्या क्या नहीं बने अब इस समय ओशर मिला, पुनह मानों देह मिलकर तो ये मूर्खता सवार हो गई, फिर वही भोग, फिर वही पापाचरण, फिर वही मन मानी क्यों? क्योंकि घर में यही सिक्षा दी जा रही ग्रहे बनिता सुत बंदु भे बहु, मात पिता जिन जायो जाते निरे निकाय निरंतर, सोई इनु तो ही सिखायो इन सबने जितने समंदी मिले, कभी ये नहीं बिताया कि बैट करके भगवान का नाम जब कर थोड़ी दे तेरा परमंगल हो जाएगा, तेरी बुद्धी सुद्ध हो जाएगी जिससे हमें नरक मिले, घोर दुख मिले, वही आचरण मेरे माता पिता ने परिवार वालों सिखाया, मात पिता बाल कई बुलावें, उदर भरे सुई जतन सिखावें, बड़ी हाँ, धन कमाने लायक वनो, सुक्स विधायें, कत्तित करो, हमें खुब भोग सामागरी प्रदान करो, यही, कभी नहीं बताया कि धर्म किसे कहते हैं, सत्य किसे कहते हैं, भगवान कौन ह जितेंद्रीता किसे कहते हैं, ब्रह्मचर किसे कहते हैं, सयम किसे कहते हैं, खुद को पता नहीं, तो क्या बताएंगे, बोले इनों ने वही बताया, जाते निरे निकाये निरंतर, सुई इन तो ही सिखायों, जिससे तुम्हें घोर नरक मिले, वही बातें सिखाई गई, व का नहीं होना चाहिए तुमने अपने माता-पिता होने का करतब निभाया वही राक्षज सी बुद्धी उसमें भरी अपने आचरणों से अपने चेष्टाओं से अपने वचनों से अप परिणाममें आप अच्छ सी बेवार नहीं करेगा और क्या करेगा जिससे गोर नरक यंत्रना प्राप्त हो वही सिखाया गया अपने बालकों को तू ही तो होई कटे भवबंधन सोमग तो ही नबतायों तुम्हारा मंगल हो जाता तुम परम शुकी हो जाते ग्रेश्ट में होकर नाम जब करते ह ये सब को शुक पहुचाने की भावना से तुम अपने भवबंधन को काट देते परम पद में आरूड हो जाते पर तुमको वो मार गही घरवालों ने नहीं बताया आप देख लो कोई बिरलाई घरवाला ऐसा होगा अगर आप दस मिनट रज लगा कर माला लेके बैठे तो हमारे किसी कामका नहीं रहेगा तो गुरु को गाली उसको गाली भगवान को गाली सब सुरु हो जाएगी घर से छव़ाल के बाहर फिकवा दिंगी तुमारी कंठी तोड़ने की अगर नहीं किए तो उनके धमकी आने लगे अगर कल से माला लेके बैठे तो हम ऐसा कर धन्य है वो माता पिता कि अगर कभी भूल से तुने सराप पी मांस खाया बेविचार किया अगर पापा चरण किये तो हमें जीना अच्छा नहीं लगेगा कि ऐसे पुत्र से या तो तू मर जाता या मैं मर जाते अगर यह करनक लगे कि तुम्हारा पुत्र चोर, तुम्हारा बेविचारी अएसे पुत्र की जरुवत नहीं, ऐसी कभी सिख्षा दी ऐसी कभी भावना है बैठा ली उनको सत्मार्ग की, नहीं अगर वो सत्मार्ग सुनकर चलने लगे तो रोकने के लिए जरूर प्रयासरत सहे कुणों ऐसे हमारे पास प्रशनाते है आजहूं बिशय कह जतन करत आज सत्संग सुन रहे हो तो आज सुधार कर लो मान लो यह बहुत बड़े खतरे का दिन है जिसे तुम कह रहे हो हैपी निव यर हमको बहुत खतरा दिखाई दे रहा है एक साल तो गए मिट्टी में और इसमें तुम सरापी होगे कलब में जाओगे गंदी बाते करोगे पहली ही निव अगले वर्स की तुमारी गंदी रख गई राक्षसी बुद्धी की रख गई हम बारवार प्रार्थना करते होस में वो बड़े भागिशाली है जो धाम आये हुए है वो बड़े भागिशाली है जो यहाँ कुछ नामजब करेंगे नामकिर्तन करेंगे सबसंग सुनेंगे यमुना जी का दर्शन करेंगे बिहारी जीव का उनका जीवन मंगल में हो वर्षिकी क्या बात पूरा जीवन मंगल में हो भाव कुभाव अनखालश हू नामजबत मंगल दिशिदश हू लेकिन ये उनकी बात है जो भगवान से बिमुक होकर आज भी विशे सेवन में सुख ढूण रहे हैं यद्यापी बहुत प्रकार से दुख पा रहे हैं पर उनको रास्ता ही समझ में नहीं आरा भगवत मार्ग का आनंद का वो गंदी बातों में ही बढ़ते चले जा रहे हैं पावक काम भोग घृत ते सठ कैसे परत बुझायों हमारा मन समझाता है हम यदि भोग भोग लें तो हम सुखी हो जाएंगे लेकिन सिद्धान्त कहता है आग को घी मिलेगी तो आग बढ़ती चली जाएगी आग में घी न पढ़ने पावे तो आग शांत हो जाएगी भगवन नाम भगवन लीला गुणगायन काम आगनी के लिए ये जल के समांतत काल शांत करने वाला है और भोग क्रियाए और आग पैदा करने वाली बर्षों बितीत हो जाते हैं वही नवीन आग एक बार ये खा के देखें साइद इसमें सुख मिल जाए एक बार ये देख लूँ ये सूंग लूँ ये छूनूँ सब इस परस रूपरस गंद पूरी सरस्टी को पांच विश्यों में बाढ़ा गया है इसी में हम रमित हो